क्या आप जानते हैं दुनिया की दस सबसे ऊंची मूर्तियां कौन सी हैं? चलो पता करते हैं। विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा statueofunity है, जिसकी ऊंचाई 142 मीटर पाँच फीट है। यह सरदार सरोवर बांध, गुजरात, भारत में स्थित है। यह वल्लभभाई पटेल की मूर्ति है। यह अठानवे मीटर के आधार पर खड़ी दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। स्मारक की कुल ऊंचाई 240 मीटर 790 फीट। दो, दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची मूर्ति चीन में स्प्रिंग टेम्पल बुद्ध है, जिसकी ऊंचाई 128 मीटर 420 फीट है। इसका स्थान लुशान, चीन है। यह बुद्ध वैरोकाण का एक चित्रण है। यह कमल के आकार के आसन के मध्य में बना है। स्मारक एक ढलान के ऊपर खड़ा है, जिसे दो और पेडस्टल बनाने के लिए बदल दिया गया है। तीन, दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची मूर्ति लेक्यून सेक्या है, ऊंचाई के साथ एक मीटर 370 फीट। इसका स्थान खटकनताउन, म्यांमार है। यह बुद्ध गौतम का चित्रण है। यह मूर्ति तेरह मीटर 44 फीट के कमल सिंहासन पर खड़ी है और मूर्ति की कुल ऊंचाई एक सौ मीटर 424 फीट है। इस मूर्ति के निर्माण में 12 साल लगे। स्टैच्यू ऑफ बिलीफ विश्वास स्वरूपम 106 मीटर 348 फीट ऊंचाई के साथ चौथे स्थान पर है। इसका स्थान राजस्थान, भारत है। यह भगवान शिव का चित्रण है। यह दुनिया की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा है, जिसका आधार 43 मीटर 108 फीट है। इस प्रकार मूर्तिकला की कुल ऊंचाई 112 मीटर तीन फीट है। उशिकु दाइबुत्सु 100 मीटर 330 फीट की ऊंचाई के साथ पांचवीं सबसे ऊंची मूर्ति है। इसका स्थान उशिकु, जापान है। उन्नीस सौ 2008 तक यह दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा थी। यह प्रतिमा कांस्य से बनी है और इसमें अमिताभ बुद्ध को दर्शाया गया है। इसे बौद्ध धर्म के ट्रू प्योर लैंड स्कूल के संस्थापक शिनरान के जन्म की स्मृति में बनाया गया था। सेंदाई डाइकैनन छठा सबसे ऊंचा स्थान है। ऊंचाई 100 मीटर 330 फीट स्थान जापान। यह देवी कन्नन अवलोकितेश्वरा का चित्रण है। उन्नीस सौ इक्यासी उन्नीस तक यह दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति थी। यह जापान की सबसे ऊंची देवी प्रतिमा है और दुनिया की सबसे ऊंची मूर्तियों में से एक है। गुइशान गुआनिन 99 मीटर 325 फीट की ऊंचाई के साथ सातवीं सबसे ऊंची मूर्ति है। इसका स्थान वेईशान चांगशा, चीन है। यह गुआनिन का चित्रण है। ग्यारह सिर वाले हजार भुजाओं वाले गुआनिन गिल्ट कांस्य प्रतिमा में गुआनिन को ग्यारह सिर और हजारों भुजाओं के साथ दिखाया गया है। यह एक बोधिसत्व को दर्शाता है जो सभी बुद्धों की करुणा का प्रतीक है।
थाईलैंड की ग्रेट बुद्ध आठवीं सबसे ऊंची मूर्ति है। इसकी ऊंचाई तिरानवे मीटर 305 फीट है। यह बुद्ध गौतम का चित्रण है। बुद्ध की महान प्रतिमा, जिसे बिग बुद्ध के नाम से भी जाना जाता है, थाईलैंड की सबसे बड़ी प्रतिमा है। दक्षिणी एशिया में दूसरी सबसे बड़ी और दुनिया में आठवीं सबसे ऊंची प्रतिमा है। बुद्ध की यह कंक्रीट की मूर्ति सोने से रंगी है। कितानो मियाको पार्क की दाई कन्नन 28 मीटर दो फीट की ऊंचाई के साथ नौवीं सबसे ऊंची मूर्ति है। इसका स्थान आशिबेट्सु, जापान है। यह कन्नन अवलोकितेश्वर का चित्रण है। उन्नीस सौ उन्नीस तक यह दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति थी। यह जापान में तीसरा सबसे ऊंचा और दुनिया में नौवां सबसे बड़ा स्मारक है, जो लिंगशान में ग्रैंड बुद्ध के साथ जुड़ा हुआ है। Mother of all Asia, tower on of peace 88 metre दो फीट की ऊंचाई के साथ दसवीं सबसे ऊंची इमारत है। इसका स्थान पग किलाटन, फिलीपींस है। यह एक चित्रण है। फिलीपींस में मैरी की सबसे ऊंची मूर्ति और दुनिया में वर्जिन मैरी की सबसे ऊंची मूर्ति।